प्रेक्शन के बारे में पढ़े थे फ्रेक्शन क्या होता है ठीक है ना आज हम लोग second lecture में multiplication of a fraction पढ़ने वाले है तो जो fraction होता है हम लोग उसका multiplication कैसे करने वाले है यहाँ पर इस lecture में देखेंगे ओके चली सबसे पहले कुछ basics points को देख लेते हैं क्या be much familiar with the many indoor game how about a chase बोलागे क्या कि एक हमारे पास बहुत सारे ऐसे familiars है indoor game के बारे में जैसे एक ह तो आप लोग chase खेलते होंगे ठीक है तो अगर हम बोले कि यह आपका एक क्या है chase है ठीक है जो भी है simply हम दिखाना चाहते है okay now if we know the length of one side of a chase board then we can find its area बोलागे क्या कि अगर हम इस chase board का इस chase board का ठीक है length जानते है कि इसका एक side का एक single side का हम लोग length जानते है तो हम लोग क्या कर सकते इसका area find कर सकते है तो चलिए हम माल लेते है कि इसका side देखे क्या दिया हुआ suppose the side of a chase board each eight home number three by four centimeter इसका हमारे पास कितना दिया हुआ है eight home number three by four centimeter एक side है ठीक है तो देखे अगर हमारे पास एक side मालूम चला ठीक है और यह chase कैसा है it is in the form of a square ठीक है देखे आगे लिखा हुआ है chase being a square जो chase क्या है it is in the form of a square its area will be अब इसका area क्या होगा तो अगर area अगर हमे में है तो area of square का formula क्या होता है area of a square इसका formula क्या होता हमारे पास side into side into side okay अब देखे बिटा हमारे पास side कितना है eight home number three by four into eight home number three by four okay हम लोग क्या करेंगे इसका multiply करेंगे चलिए आगे multiply करके देख लेते क्या होने वाला है लेट सी अब देखे अगर हमें इसका multiply करना है तो सबसे पहले क्या करना होगा mix इंप्रोपर बनाएंगे तो mix इंप्रोपर बनाएंगे तो एट फोर जा 32 एट फोर जा 32 32 प्लस 3 क्या हो जाएगा 32 प्लस 3 equal to what 35 by 4 into इसे भी बनाएंगे तो यह क्या होगा 35 by 4 अब इसे multiply कर ल लिखते है 25 अब इसको 16 लिख लेते है अब इसको divide कर देना है यह क्या हो गया यह आपका answer हो गया तो देखे हम लोग इसका area कैसे find कर लिए क्यूंकि हमारे पास side दिया हुआ था ति यह हमारा क्या है this is the multiplication of a fraction this is the multiplication of a fraction ओके चलिए आगे हम लोग पढ़ते है let's see फिर से आते हैं हम screen को वहीं पर लेकर देखे तो हमारे पास यह figure दिया हुआ था तो देखे figure में क्या है multiplication of a whole number क्या topic है multiplication of a whole number देखे पहला point क्या है observe the flowing rectangle बोला क्या क्या कि इस rectangle को आप observe करके देखे तो देखने पर क्या लग रहा कि आपका एक part जो कि क्या है यह स्ट्रेंगल में भी एक स्ट्रेंगल में कितने part में divide किया गया us स्ट्रेंगल प्वार्चन है इसका जो कि आपका fraction क्या होगा तो देखे वन है तो पिछले क्ले ख्लास में बताया थे तिसका portion कहा ह्मारा जो कि क्या हो जाएगा fraction 1 तो एक साथ ले रहे है ठीक है एक साथ का मतलब क्या हो गया हमारा दो हो गया और एक का कितना है वन बाई थ्री तो इसको मल्टिप्लाइ करने का रूलस क्या होता है यह थोड़ा सा अच्छे से समझ लेते हैं इसी पार्ट कोिन क्या हो सकता अगर एडिशन multiplication क्या है nothing it is a form of addition यह आपका advance form of addition का होता है तो देखे हमारे पास क्या 2 times of 1 by 3 तो इसका मतलब क्या हो गया 1 by 3 को अगर हम लोग 2 बार जोड़ देते हैं तो क्या होगा चलिए addition करके देखते हैं देखे हैं यहाँ calcium 3 1 plus 1 1 plus 1 क्या हो गया 1 plus 1 is 2 upon में 3 देखे यह answer और यह answer multiply कर दोनों same आ रहा है तो यह हमारा क्या हो गया multiply करके यह आपका form आ चुका है इसके बाद आगे हम लोग क्या देखेंगे इसके बाद हम देखने वाले multiply करने के बाद हमारा figure कैसा दिखेगा तो चलिए हम आते figure के तरफ देखे हमारे पास यह figure था तो देखे यह आपका पहलाər पार्ट था यह आपका दूसरा पार्ट था इन दोनों को multiply किये तो हमारे पास 2 बाई 3 औया है जिसका diagram क्या हो गया यह हो गया ठीक है तो यह आपका क्या दिया हुआ है हमारा यहां पर दीख रहा है कि यहां पर two parts is hidden out मतलब क्या हो गया shaded हो गया दो पार्ट हमारा shaded है तो यह हमारा two by three को denote करता है यह figure two by three को denote करता है चलिए इसके बाद second example देखते है second example क्या है in the flowing square the shaded portion represents one by four area of each square बोला गया क्या कि एक जो single square है यह वाला single square यह क्या represent कर रहा यह represent कर रहा one by four one by four the area of a part चलिए इसका color थोड़ा change कर लेते हैं आपको देखेगा तो अगर यह आपका one by four थे यह भी क्या है यह भी क्या है इन तीनों को एक साथ combine करेंगे तो हमारा combine करने एक बाद मतलब क्या होगा multiply तो देखे एक का one by four है तो तीन का क्या होगा three into one by four three into one by four करेंगे अब finally इसके बाद यह combine होके हमारा कैसा दिखेगा three by four इस तरह से दिखेगा ठीक है तो देखे यह भी example क्या आपका same example था यह भी example आपका same example था ठीक है चलिए उसके बाद देखे आपका क्या नीचे दिया गया now find कुछ find करने के लिए हमारा दिया हुआ है तो हम लोग इसको find करते है देखे पहला find करने में क्या दिया हुआ है five into three by seven इसका value क्या होगा यह निकालना है तो देखे यहाँ पर क्या करेंगे कुछ नहीं है तो numerator में हम लोग क्या लिख लेंगे one यह आपका हो गया five by one अब देखे हम क्या बोले numerator को numerator के साथ denominator को denominator के साथ multiply करना है तो numerator क्या हो गया five into three denominator में क्या है one into seven ओके तो देखे five three जा fifteen नीचे क्या होगा seven ओके तो यह हमारे पास answer आजाएगा ओके यह first part का आपका है देखे इसी तरह से second हमारे पास क्या दिया हुआ है second को भी हम solve कर देते है चलिए नीचे में solve करते हैं यहीं पर इस part को हम पहले erase कर देते है पहले वाला देखे second में क्या multiply करना है बटा four into three by five क्या दिया गया है four into three by five क्या होगा ठीक है तो हम सबसे पहले यहाँ पर लिख लिए four into three by five इस fraction को multiply करना है now numerator को numerator कर साथ four three जा twelve यहाँ पर क्या होगा five देखे आपके पास answer twelve by five भी दे सकता है या फिर इसको आप हम क्या कर सकते mix में change करेंगे five two जा ten two whole number five तो यह भी answer हो सकता है mix form में अगर हम improper में छड़एंगे तो क्या होगा improper में अगर answer को अगर हम लोग छोड़ते हैं तो क्या होगा twelve by five answer आएगा okay now so far we have considered the multiplication of a proper fraction one by three, one by four, three by seven, three by five with the whole number in the same way improper of a fraction can be multiplied by the whole number बुलाइग क्या है improper का भी हम लोग क्या है उसी तरह से multiplication कर सकते है ठीक है चलिए आगे देखते है इसके बाद क्या हमें पढ़ना है let's see तो क्या इम्प्रोपर का जो कि यह है आपके बुक में जो कि यह दिया हुआ है सेम उसी वे से हम लोग करेंगे यहाँ पर कुछ ट्राइग दीश दिया हुआ है तो इस ट्राइग दीश को सबसे पहले हम लोग समझते है क्या वो लगया find the flowing product product को आपको find करना है तो पहला आपका जो कि है 1 का A में क्या है let's see 1 का A में क्या दिख रहा 3 by 16 multiplied by 5 कुछ ने यह तो क्या करना आपको यहाँ पर 1 लिख लेना है denominator में अब देखें numerator को numerator के साथ multiply करेंगे तो 5 3 जा 15 और 16 into 1 क्या होगा 16 होगा तो यह ही आपका answer हो जाएगा similarly आप लोग क्या किजिएगा 1 का बाकी जो किया है second B, C, D आप लोग खुद से solve किजिएगा इसके बाट second देखते है second में क्या multiply the flowing second का A ही हम ले लेते है क्या दिया हुआ है 1 whole number 7 by 10 is multiplied by 8 सबसे पहले whole number को आपको क्या करना है improper में change कर देना है तो देखे 10 बंजा 10 10 प्लस 7 क्या हो गया 17 by 10 into 8 by 1 अब क्या करना है numerator को numerator के साथ multiply और denominator को denominator के साथ multiply करेंगे 8 7 जा 56 carry 5 8 बंजा 8 8 प्लस 5 क्या होगा 13 which is divided by 10 10 into 1 10 ही होगा तो यह आपका क्या होगा answer हो जाएगा इसके बाद क्या है complete the flowing as done in the part बोला गया क्या कि जो part में आपके पास दिया गया है इसको आपको complete करके लिखना है ठीक है चलिए देखते कैसे हम लोग लिखेंगे देखे सबसे पहले हमारे पास figure 1 में देखे यह number figure का answer भी दिया हुआ है देखे यह पहला हमारा जो square है सबसे पहले आपको first square के बारे में देखना है तो देखे यह आपके पास first square है यह क्या है 1 by 4 है 1 by 4 प्लस 1 by 4 प्लस 1 by 4 तो यह complete होके क्या हो जा रहा 3 by 4 इसी तरह से आपको second B में क्या करना हुआ देखे हमारे पास सबसे पहले पहले वाले पार्ट में देखे कितने parts added है यहाँ पर लिखेंगे 1 total parts कितने divided है 1,2,3,4,5 pentagon है यह 5 और ऐसा ऐसा कितना है 2 है इसको multiply कर देंगे तो क्या हो जाएगा आपका यह आपका 3 का भी है तो क्या आजाएगा concept of operator of in a fraction अगर fraction में कहीं पर off लिखा है तो इसका मतलब क्या होता है board mass में भी हम लोग पढ़े थे off का मतलब क्या होता है multiply off का मतलब क्या होता है multiply ठीक है जैसे दिया है this added portion in the adjoining figure represent 1 by 2 of 1 क्या बोला है 1 by 2 of 1 इसका मतलब क्या हो गया कि 1 by 2 into sorry पले हम लोग figure से समझते है उसके बाद जो कि हम लोग आगे proceed करेंगे पले इस figure को आपको समझाते है तब आगे आएंगे क्या होता है ठीक है देखे हमारे पास ये figure में क्या दिया है एक shaded portion है ये क्या है 1 by 2 है दूसरा क्या है दूसरा भी 1 by 2 है इन दोनों को अगर combine कर देंगे था हमारे पास क्या आ गया देखे तो 2 by 2 आ गया 2 by 2 आ गया अब which is equal to what काटेंगे तो 1 के बराबर होगा ठीक है बोद the shaded portion together will be represent 1 by 2 of 2 1 by 2 of 2 ठीक है अब देखे जब हम यहाँ पर बात करें यह हमारा दोनों क्या हुआ तो यह कैसे आया इस चीज़ को आपको समझना है देखे तो हमारे पास क्या बोला गया कि अगर बोला गया है कि 1 by 2 of 2 1 by 2 of 2 ठीक है तो 1 by 2 of 2 का मतलब क्या हो गया 1 by 2 of का मतलब क्या बता है आपको हम multiply into 2 नीचे कुछ ने तो 1 देखे यहां से 2-2 cancel हो रहा तो 2-2 cancel होके क्या हो गया 1 हो गया तो यह आपका off का simplification होटा है यह आपका off का simplification है चलिए आगे देखते हैं देखे इसके बाद try this दिया हुआ है try this में हम पहला question को ही बताते है चलिए तो हमारे पास a1 क्या है a1 is 1 by 2 of 96 of 96 ओके नौ देखे 1 by 2 off का मतलब क्या बता है बटा off का मतलब multiply into 96 अब यहां पर 2 अज़ा 2 इसको 2 से cancel करते है 2 फोर्जा 2 फोर्जा 8 और 2 एड़ जा 16 तो हमारे पास कितना आएगा 48 आएगा तो DC जावर answer यह आपका क्या होगा answer 48 आएगा ओके चलिए एक और हम बता देते हैं next हम लोग C को ले लेते हैं किसको C1 देखे C में क्या दिया हुआ है हमारे पास C में क्या है let's see question number C question number C में क्या दिकरा 2 by 5 off 30 यह दिया हुआ है इसको लिख लेते हैं हम लोग off को क्या लिखना है multiply के sign में multiply 30 और नीचे कुछ ने है तो 1 अब देखे 5 वं जा 5 5 जीख जा 30 तो 6 into 2 क्या होगा 12 तो यही हमारा answer हो जाएगा ओके चलिए तो बाकी question को आप लोग खुद से solve किजिए इसके आगे next question देखते है एक्जामपल 6 अब बुक कॉंसिस्ट ऑफर 264 पेजेश पारूल है रेड 3 by 4 और बुक तिल यस्टर्डे यस्टर्डे तक वो क्या की है 3 by 4 बुक के पेजेश को पढ़ चुकी है how many more पेजेश she has to read और कितना आधिक पेजेश उसको और पढ़ना होगा ठीक है तो सबसे पहले हमारे पास जो given है वहाँ से हम लोग लिखेंगे क्या लिखेंगे कि total total number of pages pages in a book कितना है 264 पारूल है रेड 3 by 4th of the book तिल यस्टर्डे ठीक है यहाँ पर लिखेंगे पारूल रेड रेड पारूल रेड अबूक यस्टर्डे कितना पढ़ रही है 3 by 4 of total 264 यह हमारे पास condition था बिटा इस condition के हिसाब से इसको अब हमको क्या करना है simplify करना है तो देखिए off का मतलब क्या बताया थे आपको हम off का मतलब क्या है off का मतलब multiply यहाँ पर हम लोग multiply के form में लिख लेंगे 3 by 4 into 264 अब देखिए यहाँ से 4 से काटते है 264 24 264 अब multiply करेंगे तो क्या होगा 3618 carry 1 3618 plus 1 198 मतलब क्या yesterday तक यह 190 pages पढ़ चुकी है अब question को फिर से आगे पढ़ते है क्या निकालना है देखिए आगे क्या निकालना है how many more pages she has to read उसे और कितना pages पढ़ना होगा ठीक है चलिए लिखते है आगे statement she has to she has to read कितना more pages पढ़ना होगा total 264 पढ़ चुकी है 190 अब इसको हम लोग क्या करेंगे घटाएंगे ठीक है इसको हम लोग घटाएंगे देखिए यहाँ पर 4 है 4 से सब्टेक नहीं होगा तो हम लोग क्या करेंगे carry लेंगे carry लेंगे 14-8 is equal to what यहाँ पर 6 आ जाएगा ओके 5 तो यहाँ पर 15-9 करेंगे तो क्या होगा यहाँ पर भी 6 आ जाएगा अब यहाँ से carry लेंगे तो 1-1 क्या होगा 0 तो उसको कितना पढ़ना होगा 66 pages को और पढ़ना होगा 66 pages को और उसे पढ़ना होगा ओके इसको आप लोग क्या कीजेगा note down कर लीए इसको आप लोग note down कर लीएगा इसका solution को हम एक जगा दिखा देते है देखे आपको दिख रहा तो यह आपका isका solution हो चुका है उके इसको आप लोगuto पाउस करके note down कीजे इसके बाद हम लोग आगे next question को देखते है देखे इसके बाद आपका exercise 2.2 start होता है exercise 2.2 में क्या है match the flowing product with their corresponding pictorial representation आपको क्या करना है इसका जो representation दिया गया उसके साथ आपको क्या करना matching करना है पहला क्या है 2 into 1 by 3 2 into 1 by 3 सबसे पहला चीज़ कि आपको यहां पर 1 third part को देखना होगा और ऐसा कितना part होना चाहिए 2 part तो हमारे पास देखे 1 third वाले part कौन सा है यह आपका 1 third रिपर्जेंट करता है और ऐसा ऐसा 2 देखे यहां पर 2 है न तो इसको क्या करना है आपको इसके साथ matching कर देना होगा इसके साथ matching कर देना होगा इसी तरह से B एक और आपको बता देते हैं एक तो हमने एक जोके कर लिए B में क्या दिया हुआ है 3 into 1 by 2 यह दिया हुआ है तो हमें सबसे पहले 1 by 2 parts देखना कहा है देखे यहां पर 1 by 2 parts हमारा दिरा ओके थर्ड वाले में तो यह आपका 1 by 2 parts हो गया यह आपका 1 by 2 parts अब यहां पर ऐसा ऐसा कितना 3 parts होना चाहिए एक दो और यह 3 इसका मतलब क्या हो गया यह इसके साथ matching होगा तो आप लोग बाकी को भी rest 1 को इसी तरह से book में match कीजिए अब इसके बाद हमारा बारी आता है question number second इसके बाद हम लोग question number second के तरफ proceed करेंगे ठीक है चलिए देखे question number 2 को हम second को नीचे में बनाते है question number 2 का पहला question को हम ले लेते है 2 का A तो क्या बोलो गया find हम यह value find करना है 8 by 3 into 4 कुछ नहीं है तो क्या बता है denominator में one लिख लेना है denominator में one लिख लेना ठीक है तो क्या हो जागा बटा 8 forja 8 forja 32 upon में 3 या फिर आपका answer इस तरह से छोड़ा हुआ रहेगा answer ऐसा दिया हुआ है तो भी अच्छी बात है अधरवाइड नहीं तो mix में दिया रहेगा ठीक है तो mix में देगा तो क्या होगा 10 whole number 2 by 3 यहीं आपका क्या हो जाएगा answer हो जाएगा ठीक है question number 2 का बाकी question को खुद से बनाईए इसके बाद हम लोग question number 3 देखते है 3 क्या है find 1 by 2 off तो देखिए यह number हम अब से पहले लेते है क्या बुला गया 1 by 2 off और यह में क्या है off के बाद 48 हो जाएगा 48 हो जाएगा अब इसको हमको क्या करना होगा solve करना होगा तो देखिए इससे पहले अभी हम example में try this में आपको बताये थे 1 by 2 off का मतलब क्या है multiply by 48 अब देखिए इसको 2 से हम लोग cancel करेंगे इसको 2 से cancel करेंगे तो जब cancel करेंगे तो यह कितना हो जाएगा 2 to 4 24 आजाता है तो हमारा answer क्या होगा 24 आजाएगा चलिए इसी का एक और हम B बता देते है सबसे पहले B में हमें देखना है B में क्या दिया है 36 दिया हुआ तो 1 by 2 of 36 लिखेंगे 1 by 2 of 36 लिखेंगे चलिए B वाले को हम लोग इस तरह से लिख लेते है क्या लिखेंगे 1 by 2 of 36 अब देखिए off के जब पर आपको क्या लिखना है multiply का sign यहां प्लिख लेंगे multiply 36 2 से इसको cancel करेंगे तो क्या होगा 18 हमारा answer क्या हो जाएगा 18 आवर answer is 18 ओके चलिए इसके बाद हम लोग question number fourth के तरह proceed करते है ओके let's see question number fourth क्या है 4 by 5 of 35 B में 60 C में 105 D में 15 डवर 0 ठीके तो चलिए सबसे पहले हम A number को solve करते है A number को solve करते है क्या दिया है find 4 by 5 of 35 ओके तो यह आपका question number fourth का A है question number fourth का A है क्या बोला गया था एक बार फिर से question को देख लीजे आप लोग देखे question क्या है 4 by 5 of 35 4 by 5 of 35 ओके same way कोई changes नहीं यहाँ पर 4 by 5 off के जाओ पर multiply and gain 35 5 ओन जा 5 5 से बन जा 35 और 7 को 4 से multiply करेंगे तो क्या होगा 28 तो this is your answer ओके नौ देखे similarly आपको क्या करना है इसी तरह से अगर B वाले लेते हैं 4 by 5 of 60 C वाले लेंगे क्या 4 by 5 of 105 D1 को क्या लेंगे 4 by 5 of 15 डवल 0 ठीके इसको simplify करके आपको answer solve कर लेना रहेगा ओके चलिए तो हम आपको इसको zoom out कर देते है इसको आप लोग note down कर लिए ओके तो विडियो को pause कीजिएगा और इसे note down कीजिएगा और बाकी question को आपको खुद से solve करना है बाकी question को आपको खुद से solve करना है ओके चलिए इसके बाद आगे देखते है next हमारे next question number 5 पे आते है question number 5 में क्या दिया हुआ सबसे पहले आपको पढ़ना है क्या बोला find 1 by 4 of an hour what is the value of 1 by 4 of an hour ठीक है तो चलिए 5 का A को ही हम solve करते है 5 का A में आपके पास क्या दिया हुआ है question को हम यहाँ पर लिख देते है क्या बोला गया था 1 by 4 of an hour यही दिया था नो चलिए एक बार फिर से आपको दिखा देते question क्या 1 by 4 of an hour हम लोग इसको लिख लिए अब अगर आपके पास बोला गया 1 by 4 of an hour यह चीज यहाँ पर बताए hour hour का मतलब क्या होता घंटा hour का मतलब घंटा होता और 1 hour is equal to how much minute अगर हम बोले के 1 hour is equal to how much minute तो 1 hour is equal to what 60 minute 60 minute ठीक है चलिए तो हम लोग इसको solve करते है 1 by 4 hour बोला है और के जब पर यहाँ पर multiply hour को हम 60 लिख लेते है 4 1 जब 4 इसको काटेंगे तो क्या होगा 15 तो हमारे पास answer क्या आएगा our answer is 15 minute इसको आप लोग वीडियो को पाउस कीजेगा और not down कीजेगा इसके बाद next question क्या है 2 by 3 of a year अगला question क्या है 2 by 3 of a year एक और question इसका हम बता देते 2 by 3 of a year B1 है आपका 2 by 3 of year 2 by 3 of a year 2 by 3 of a year लिखा हुआ था ना question में देखे तो year यहाँ पर आपको ध्यान देना होगा कि यह years बोला इसका मतलब क्या हो गया एक साल एक साल ओके और एक साल में हमारे पाश total number of days कितने होते है 365 365 365 यहाँ पर हम लोग 365 इट में भी हो सकता book में 366 भी ले लिया मगर लिपियर बोला नहीं है तो इसलिए आपको 365 ही रखना 365 ही रखना होगा अब क्या करना है अगर यह कटता है तो आपको काटना होगा अगर नहीं कटता है अगर यह नहीं कटता है cancel नहीं होता है तो क्या कीजेगा डारेक्ली मल्टिप्लाइ करिएगा उसको रख दीजेगा 2, 5, 10, carry 1, ठीक है, 2, 6, 12, plus 1, 2, 6, 12, plus 1, 13, carry 1, 3, 2, 6, plus 1, 17, 6, plus 1, 70, यह हो गया, 7, 3, 0, upon 3, हो सकता, अगर answer आपका mix में है, तिसको divide करके, आपको mix में बदल लेना होगा, ओके, चलिए, इसके बाद next question देखते है, हमारे next question क्या है, question number 4, क्या दिया है, multiply and express the flowing as a mix, पोला गया है क्या, इसको multiply कीजिए, और आपको इसको express किसमें करना, you have to express as a mixed fraction, express as a mixed fraction, ओके, तो चलिए, हम पहला question को ही लेंगे, पहला question क्या दिया हुआ, 4 into 8 whole number 1 by 8, इसको multiply भी करना है, उसके बाद express करना है, mix fraction के term में, ओके, चलिए, तो हम जो की है, नीचे लेकर आते है, यह आपका question number 6 है, और 6 का क्या है, a है, ओके, तो चलिए question दिया हुआ था, 4 into 8 whole number 1 by 8, सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहला work, यहाँ पर mix को improper बनाएंगे, mix को improper बनाएंगे, ठीके, 8, 8 जा, 64, 64 plus 1 क्या होगा, 65 by 8, ओके, अब देखिए, यह कटेगा, 4 1 जा 4, 4 2 जा cancel out कर दिये, तो क्या बचे आपके पास, 65 by 2, अब इसको, आपको क्या करना, mix बदलना है, अगर आपको directly आता है, तो अच्छी बात है, नहीं, तो rough में क्या कीजे, इस तरह से divide कर लिजे, 2 3 जा, 6, cancel out, 5, 2 2 जा, 4, यहाँ से 1, देखिए, हम लोग क्या करते थे, इसको क्या रखते थे, whole number, remainder को क्या है, आपका numerator और यह denominator, तो लास्ट क्लास में आपको लिखने बताये थे न, तो इस तरह समलोग solve करके, लिख लेते है, ओके, तो यह रफवर को हम delete कर देते है, तो यह आपका क्या हो जाएगा, यह आपका final answer हो जाएगा, ओके, अब इसके बाद, question number 7 के तरफ proceed करेंगे, देखे, question number 6 का और भी question जो किया है, आपको खुछ से बनाना होगा, question number 7 में क्या दिया है, compare using, compare using, क्या है, greater than, यह आपका greater than का sign है, less than and equal to, यह आपको compare करके लिखना है, तो सबसे पहले आपको यहाँ पर क्या करना है, value को find करके लिखना होगा, जैसे 7 का A 7 के A में हम बताते है, 7 का A में, ठीक है, चली, नीचे के parts को हम erase करके, और यहीं पर आपको बना कर हम दिखा रहे है, इस parts को हम delete कर देते हैं, ओके, यहाँ पर, इस question को हम delete करते हैं, 5 का A को, देखें, हमारे पास question क्या दिया हुआ है, compare, ठीक है, तो 7 का A ले लेते है, देखें, A में क्या दिया हुआ है, 2 of 7 by 8, यहाँ पर इस तरह से box है, 4 of 5 by 8, यह पूरा question को लिख लिख लिए, अब देखें, इसका off का मतलब आपको क्या बतायता है, multiply, 7 by 8, यहाँ पर bracket डालिए, 4 into 5 by 8, अब देखें, इसको काट सकते हैं, नहीं भी हम लोग काटेंगे, ठीक है, हम काटने वाले नहीं है, इसको हम लोग cancel नहीं करेंगे, ठीक है, तो देखें, अगर हम cancel नहीं करते हैं तो यह आपका क्या बन के आने वाला है, देखें, 7, 2, 14, 14 by 8, यहाँ पर 5, 4, 20 by 8, अब देखें, हमारा denominator सेम है, अब numerator से compare करेंगे, numerator में हमारे पास बड़ा कौन सा है, 20 है, तो इधर में इस तरह से sign हम लोग लगा देंगे, ठीक है, और यहीं आपका क्या हो जाएगा, answer हो में directly क्या करना, आपको sign दे देना है, greater than, less than, और आपको नहीं तो equal to होगा, तो equal to का sign को so करना होगा, ओके, चलिए, इसके बाद हम लोग question number 8 के तरफ proceed करते है, let's see question number 8 क्या दिया हुआ है, question number 8 एक अच्छा question है, ठीक है, question को सबसे पहले हम लोग पढ़ते है, उसके बाद द 50 students, एक class में total कितने बच्चे है, पचास बच्चे है, ठीक है, 1 by 5 are the, 1 by 5 are the member of a drama class, चलिए, इसको हम रख दिये, इसको आप लोग copy भी कर लिए, question number 7 को, 1 by 5 are the member of a drama class, मतलब क्या total student का 1 by 5 क्या है, drama club में, जो कि आपका member है, आगे दिया है, 1 by 10 are the member of a debating society, debate society का कितना member है, 1 by 10 है, and remaining children are member of either mathematics club और a science club, बचे वे क्या है, mathematics और science club के student है, okay, now find क्या करना है, how many students are the member of a drama club debating society, okay, second बोला है, what fraction of the total number of students are the member of mathematics और a science club, okay, now, इस question को solve करने के लिए, सबसे पहले हम erase करते हैं, नीचे के solution, और नीचे में ही हम आपको solve करेंगे, क्यूंकि आपको बेज़ोलाइज रहेगा, question भी आपको दिखता रहेगा, okay, चलिए, नीचे के कुछ और भी parts को हम delete कर लेते हैं, चलिए बटा, enough है, देखे, question हम यहां पर लगाते हैं, देखे, question में क्या बुला है, 50 students, तो यहां पर लिखेंगे statement पर क्या है, total number of students, total number of students, कितने students है total, total number of students is 50, यह हमारे class में 50 बच्चे है, उसके बाद क्या बूला, member of a drama club, तो सबसे पले drama club में कितने बच्चे होते हैं, यह निकालिए, drama club, number of students in a drama club, ओके, in a drama club, students भी, ऐसे लिखे लिखेते हैं, students भी, क्या होंगे, 1 by 5, 1 by 5 of 50, तो यह काटेंगे तो कितना हो गया, तो drama club में कितने बच्चे होगे, 10 students, 10 students, drama club में होगे, इसके बाद आगे question में फिर क्या बोला गया, 1 by 10 of a member of debating society, तो चलिए, number of student in a debating society निकालते है, number of student in debating society, देखें, debating society का, हमारे पास कितना दिया गया, 1 by 10, क्या बोला है, 1 by 10, तो चलिए होगे, हम पर हम लोग निकाल लेते हैं इसका cases, 1 by 10 of a total, total कितने थे बच्चे, 50, इसको cancel करेंगे तो क्या हो जाएगा, 5 students, तो 5 students हमारे क्या है, debating society में है, ओके, चलिए, आगे फिर से question को हम लोग पढ़ते है, आगे question में क्या बोला, and remaining children are member of either mathematics club और a science, बचे हुए है, ठीके, तो हमारे पास बचा हुआ कितना होगे, देखे, हमारे पास सबसे पहले ध्यान देना होगा, तेन पहले से हमारा fix हो चुका है, किसमें, ड्रामा में, 5 students क्या होगे, debating society में, तो remaining students क्या हो जाएंगे, हमारे पास remaining क्या होगे, 10 प्लस 5, 15 हो चुके है, तो यहाँ पर remaining student का case पर ले हम लोग find कर लेते हैं, ठीके, तो चलिए, यहाँ लिच लेजे, remaining, remaining student, तो remaining student क्या होगे, 50 minus, 50 minus, देखे, 10 प्लस 5 कितना हो गया, 15, which is equal to what, 35, 35, हमारे पास बचे हुए students कितने होगे, mathematics और science club में, 35 student हो चुके है, 35 student हो चुके है, अब देखे, अब हम लोग question को पढ़ेंगे, question को क्या करेंगे, पढ़ेंगे, और सारे answer को देते चले जाएंगे, क्योंकि जो question में दिया गया था, उसे तो हमने find कर चुका है, चले, तो हम लोग question को आगे पढ़ते है, क्या find करना है, देखे, बोला गया, how many student are the member of a drama club, member बोला गया, देखे, drama club का उपर निकाले है, कितने है, 10 students है, ठीक है, तो हम लोग क्या लिखेंगे, यहाँ पर, 8 का A में, A में लिख देंगे, यहाँ पर क्या, drama club में कितने student हो गये, drama club, drama club में students कितने, 10 हो गये, उके, इसके बाद B क्या हमारा है, question देखे, B पढ़ते है, देखे, B में किया, debating society, number of student, देखे, debating society में कितना निकला है, 5 student, ओके, यहाँ पर 5 student है न, यहाँ पर debating society का लिख लिखेंगे, debating society, debating society, कितने हो गये, 5 students, ओके, इसके बाद, next question क्या है, last, देखे, what fraction of a total number of students, are the member of mathematics or a science club, total के, हमारे क्या बोला गया, कितना fraction है, किसका, जो की, आपका, mathematics or a science club, तो सबसे पहले, mathematics science club में हमारे पास remaining बच्चे कितने है, 35, ठीके, तो इसका हमें क्या निकलना है, fraction निकलना है, क्या निकलना है, fraction निकलना है, देख लिजे, ये B1 है, अच्छे, ये 102 दिया हुआ था, इसका numbering जो की changes है, ये 102 था, ये आपका 1 था, और ये आपका 2 था, ओके, इसके बाद B, तो B में क्या बोला गया है, fraction निकलना है, ठीके, किसका fraction निकलना है, fraction of science, fraction of science club, fraction of science club and mathematics club, ना, science and mathematics club, ओके, इसका fraction हमको निकलना है, ठीके, कितने है, 35 और टोटल इस्टूडेंट, 50, 5, 7, जा 35, 5, 6 को काटेंगे तो, 10, कितना हो जाएगा, 7 by 10, तो यही क्या होगा, आपका answer हो जाएगा, ओके, तो यह आपका question number 8 का क्या है, solution है, यह आपका question number 8 का overall solution है, ठीके, हम सारे solution को, zoom out करके आपको दिखा दिये है, वीडियो को pause कीजिए, और note down इसे कर लेना है, ओके,